गीता मैराथन। इस्कॉन के प्रवक्ता देंगे हमें गीता का ज्ञान सरल माध्यम से। 27 दिसंबर तक।
जय राधा माधव, जय कुंज बिहारी।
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 जय गोपी जन वल्लभ, जय गिरिवरधारी।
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 जय राधा माधव, जय कुंज बिहारी।
जय राधा माधव, जय कुंज बिहारी।
यशोदानंदन ब्रज जन रंजन,
यशोदानंदन ब्रज जन रंजन।
यशोदानंदन ब्रज जन रंजन।
यशोदानंदन ब्रज जन रंजन।
यमुना तीरा वनचारी। यमुना
यमुना तीरा वनचारी।
यमुना तीरा वनचारी।
यमुना तीरा वनचारी।
जय राधा माधव, जय कुंज बिहारी।
जय राधा माधव, जय कुंज बिहारी।
जय गोपी जन वल्लभ, जय गिरिवरधारी।
जय गोपी जन वल्लभ जय गिरिवरधारी।
जय राधा माधव जय कुंज बिहारी।
जय राधा माधव जय कुंज बिहारी। ॐ अज्ञानं तिमिरन्धस्य ज्ञानाञ्जनशलाकया चक्षुरुन्मिलितमेन तस्मै श्रीगुरुवे नमः। नमो विष्णुपदाय कृष्णप्रेष्ठाय भूतले श्रीमते भक्तिवेदान्तस्वामीति नामिने। नमस्ते सरस्वती देवे गौरवाणी प्रचारिणे निर्विशेष शून्यवादी पाश्चात्य देशतारिणे। हे कृष्ण करुणा सिंधु दीन बंधु जगतपते गोपेश गोपिका कांत राधा कांत नमोस्तुते। तप्त कांचन गौरांगी श्री राधे वृंदावनेश्वरी वृषभानुसुते देवी प्रणमामि हरि प्रिये। वाञ्छा कल्पतरुभयस्य कृपा सिन्धुभय एव च पतितानां पावनेभ्यो वैष्णवेभ्यो नमो नमः। श्री कृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानंद श्री अद्वैत गदाधर श्रीवासादि गौर भक्त वृंदा। हरे कृष्णा हरे कृष्णा कृष्ण कृष्ण हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे। हरे कृष्णा। आज भगवद गीता के अध्याय आठ में आप सबका स्वागत है। आज हम भगवद गीता के आठवें अध्याय पर संक्षेप में चर्चा करने का प्रयास करेंगे। आठवें अध्याय का नाम है भगवत प्राप्ति और श्लोक संख्या है अट्ठाईस। सातवें अध्याय में भगवान ने अर्जुन को भगवत ज्ञान के बारे में बताया और भगवान ने ये बताया कि मेरी दो प्रकार की शक्तियां, माया शक्ति और जीव शक्ति, इस संसार में कार्य करती हैं और जब तक मेरी पराशक्ति वस्तुओं को गतिशील न बनाए तब तक वस्तुएं कार्य नहीं कर सकती। और भगवान ने साथ में ये भी बताया कि चार प्रकार के जो पुण्य आत्मा लोग हैं वो मेरी शरण में आते हैं। उसमें से सबसे पहला है आर्त, पीड़ित, दुखी, जो इस संसार से पूरी तरह से दुखी है वो मेरी शरण में आता है। वास्तविकता में आज अगर हम इस संसार में देखें तो इस भौतिक संसार को दुखालयम अशाश्वतम माना गया है। ये दुखों का घर है। इसमें हम सुख से नहीं रह सकते। अगर सुख है भी तो क्षणिक है, थोड़े समय के लिए है। इसलिए संसार से सभी पीड़ित हैं और सबसे बड़ा जो दुख है वो है जन्म, मृत्यु और जरा व्याधि। बार बार ये जो कष्ट हैं हमें सहन करने पड़ते हैं, ये एक सबसे बड़ा दुख है इस भौतिक संसार में। तो इस तरह की बात करते हुए आज के श्लोक में और इस अध्याय में अर्जुन ने भगवान से एक प्रश्न पूछा, किम तद ब्रह्म किम अध्यात्मम किम कर्म पुरुषोत्तमम आदिभूतम च किम प्रोक्तम आदिदेवम किम उच्यते। हे पुरुषोत्तम, भगवान को पुरुषोत्तम कहा जाता है, उनका एक नाम पुरुषोत्तम है क्योंकि वो पुरुषों में उत्तम हैं, उत्तम पुरुष हैं। इसलिए अर्जुन ने भगवान को पुरुषोत्तम कह करके संबोधन किया। हे पुरुषोत्तम, अब आप मुझे ये बताएं कि ब्रह्म क्या है, आत्मा क्या है, सकाम कर्म क्या है, भौतिक जगत क्या है, देवता क्या है, ये सब मुझे बताएं। यज्ञ का स्वामी कौन है, वह शरीर में कैसे रहता है। इस प्रकार के प्रश्न करने के बाद भगवान ने अर्जुन को उत्तर दिया। सबसे पहला उत्तर भगवान देते हैं, ब्रह्म क्या है। भगवान ने कहा अविनाशी और दिव्य जीव ब्रह्म कहलाता है और उसका नित्य स्वभाव अध्यात्म या आत्म कहलाता है। अब इस बात को थोड़ा हमें समझना पड़ेगा कि जो आत्मा का स्वभाव है, जो जीव का स्वभाव है, वो नित्य आनंदमय स्थिति का है, क्योंकि जीव भगवान के साथ था, भगवान के संपर्क में था, भगवान की सेवा से जुड़ा हुआ था, लेकिन ईर्ष्यावश हमें इस भौतिक संसार में भेज दिया गया। अब इस भौतिक संसार में आने के बाद जो हमारी वास्तविक स्थिति है, नित्य आनंद में रहना, उस आनंद को हम इस भौतिक संसार में ढूंढ रहे हैं।
लेकिन विडंबना यह है कि वो आनंद जो जीव की स्वाभाविक स्थिति है, उस आनंद को हम भौतिक चीजों में ढूंढने का प्रयास कर रहे हैं, जो असंभव है, जो नहीं मिल सकता। जिस आनंद का स्वभाव है जीव का, वो आनंद इन भौतिक वस्तुओं से हमें प्राप्त कभी नहीं हो सकता। तो भगवान बता रहे हैं अर्जुन को, भौतिक शरीर से संबंधित गतिविधि कर्म या सकाम कर्म कहलाती है। ध्यात्म बुद्धि में रहकर जो भी हम गतिविधियां या कार्य करते हैं उन्हें कर्म कहा जाता है। इस शरीर की सेवा हम सारा जीवन इस शरीर की सेवा भी करते हैं, बड़ा इस शरीर का ध्यान रखते हैं और अंत में यही शरीर हमें दुख देता है, हमें कष्ट देता है, हमें तकलीफ देता है। इस शरीर को आप कितना भी ध्यान रखें, लेकिन वास्तविकता यह है, एक समय जब ऐसा आएगा वृद्धावस्था में यही शरीर हमें दुख देगा, हमें कष्ट देगा। आगे भगवान कहते हैं, भगवान का विराट रूप जिसमें सूर्य चंद्र जैसे देवता हैं, आदि देव कहलाते हैं। अर्जुन ने एक प्रश्न पूछा था, देवता क्या है, ब्रह्म क्या है? भगवान ने उत्तर दिया कि ब्रह्म जो है वो अध्यात्म या आत्मा कहलाता है। सकाम कर्म क्या है? भगवान ने उत्तर दिया कि ध्यात्म बुद्धि के रह, में रहकर किया हुआ कर्म सकाम कर्म कहलाता है। और उसके बाद अर्जुन ने प्रश्न पूछा, भौतिक जगत क्या है? तो भगवान ने उत्तर दिया, निरंतर परिवर्तनशील ये भौतिक प्रकृति अधिभूत भौतिक जगत कहलाती है, जिसमें हमेशा परिवर्तन होते रहते हैं। प्रत्येक देहधारी के हृदय में परमात्मा स्वरूप स्थित परमेश्वर यज्ञ का स्वामी भी कहलाता है। इन प्रश्नों का उत्तर जानने के बाद भगवान ने कहा कि अंत काले च मामेव स्मरण मुक्त्वा कलेवरम यह परयाति स मद्भावम याति नास्त्यत्यर्थंशया। जीवन के अंत में जो केवल मेरा स्मरण करता है वो तुरंत मेरे स्वभाव को प्राप्त होता है। और व्यक्ति जिस जिस भाव का स्मरण करता है, जैसे जैसे मेरा स्मरण करता है और मेरा स्मरण करते हुए मनुष्य जब शरीर का त्याग करता है, निश्चित रूप से वह मुझे प्राप्त होता है।
आगे भगवान समझाते हैं कि मेरा स्मरण करने के आप कई रूपों में मेरा स्मरण कर सकते हैं। तो भगवान इसको आगे बता रहे हैं कि मनुष्य को कैसे भगवान का भिन्न रूपों में स्मरण करना चाहिए। तो सबसे पहले बताया सर्वज्ञ, भगवान सर्वज्ञ हैं, सब जानते हैं। पिछले अध्याय में हमने चर्चा किया भूतकाल में क्या हुआ, वर्तमान में क्या हो रहा है और भविष्य में क्या होगा, ये सब भगवान जानते हैं। इसलिए सर्वज्ञ के रूप में भी आप उनका स्मरण कर सकते हैं। पुरातन, भगवान सबसे पुराने हैं। ब्रह्मा जी ने कहा है अद्वैतम अच्युतम अनादि अंत रूपम आद्यम पुराण पुरुषम नवयौवनम च वेदेषु दुर्लभम अदुर्लभम आत्मभक्तो गोविंदमादि पुरुषम तमहं भजामि। भगवान सबसे पुरातन है, सबसे पुरातन है, और सबसे पुरातन होने के बावजूद भी वो क्या है? नव यौवनम च, हमेशा सुंदर रूप में तरुणावस्था में रहते हैं। जैसे हमने पहले ही चर्चा किया, हमारे भौतिक शरीर में परिवर्तन होता है, हम बाल्यावस्था से वृद्धावस्था तक पहुंच जाते हैं क्योंकि भौतिक शरीर में परिवर्तन होता है। लेकिन भगवान का जो शरीर है वो सत चित आनंद, सच्चिदानंदमय है। उस दिव्य शरीर में किसी प्रकार का कोई परिवर्तन नहीं है। इसलिए जो भगवान है नव यौवनम च, हमेशा नवयुवक अवस्था में रहते हैं। आगे नियंता, वो कंट्रोलर हैं। मैया दक्षिण प्रकृति सूयते सुचराचरम, ये सारी प्रकृति भगवान की अध्यक्षता में काम करती है। भगवान इस प्रकृति के नियंता हैं। नियंता के रूप में उनका ध्यान किया जा सकता है। आगे लघुतम से भी लघुतर, भगवान छोटे से भी छोटे हैं और बड़े से भी बड़े हो सकते हैं। प्रत्येक के पालन करता भगवान सबका पोषण करते हैं, सबका पालन करते हैं। इस भौतिक संसार में अगर हम विस्तृत वर्णन करें तो आज इस भौतिक संसार में जो भी वस्तुएं हमारी सुविधा के लिए उपलब्ध हैं वो भगवान ने हमें प्रदान कर रखी हैं। भगवान ने पिछले अध्याय में जो बताया कि ये जो मेरी अपरा शक्ति है, पृथ्वी, जल, अग्नि, वायु, आकाश, सूर्य, चंद्र, ये सब सुविधाएं हैं। इस भौतिक संसार में रहने के लिए भगवान ने हमें ये सुविधा प्रदान कर रखी है। हमें जल की आवश्यकता पड़ती है, भगवान जल प्रदान करते हैं। हमें वायु की आवश्यकता पड़ती है, भगवान वायु प्रदान करते हैं। हमें आकाश की आवश्यकता पड़ती है, भगवान वो प्रदान करते हैं। अग्नि की आवश्यकता पड़ती है, भगवान वो भी प्रदान करते हैं।
हर प्रकार की व्यवस्था भगवान ने इस भौतिक संसार में हमारे लिए कर रखी है। इस तरह से भगवान पालन करता है, हमारा पालन करते हैं। इस रूप में पालनकर्ता के नाम से हम भगवान को स्मरण कर सकते हैं। समस्त भौतिक बुद्धि से परे, भगवान आध्यात्मिक बुद्धि से परे हैं, भौतिक बुद्धि से परे हैं। इस रूप में भगवान का स्मरण कर सकते हैं। वो नित्य हैं। हम इस भौतिक संसार में जन्म लेते हैं, कुछ समय के लिए इस भौतिक संसार में रहते हैं, अपना कार्य करते हैं और फिर हम मृत्यु को प्राप्त हो जाते हैं। कली की आयु है सौ बरस निर्धारित की गई है, लेकिन बहुत कम देखा जाता है कि कलयुग की इस आयु को कोई व्यक्ति, बहुत कम व्यक्ति इस कलयुग की पूरी आयु को जी पाते हैं। सतयुग में एक लाख बरस की आयु थी तो लोग एक लाख बरस जीते थे, और उसके बाद त्रेता में दस हजार बरस की आयु थी तो लोग दस हजार बरस जीते थे। द्वापर में एक हजार बरस की आयु हमें दी गई तो लोग एक हजार बरस जीते थे, लेकिन कलयुग में हमें सौ बरस की आयु दी गई, लेकिन हम सौ बरस नहीं जीते। उसका सबसे बड़ा कारण है, क्यों? क्योंकि हम धर्मपरायण नहीं हैं। हम शास्त्रों के और वेदों के विपरीत कार्य करते हैं। इसलिए कलयुग की जो सौ वर्ष की आयु है, हमारे रहन सहन के हिसाब से सौ वर्ष की आयु भी आज हम नहीं जी पाते। लेकिन जो भगवान हैं उनका सच्चिदानंदमय शरीर दिव्य है, वो हमेशा नित्य है। वे सूर्य के तेज की भांति हैं। भगवान का जो तेज है वो सूर्य के समान है। आगे चर्चा होगी कि भगवान ने जब विराट रूप दिखाया अर्जुन को, तो अर्जुन भगवान के विराट रूप को देख नहीं सका, क्योंकि भगवान का विराट रूप करोड़ों करोड़ों सूर्यों के तेजों के समान था। और भगवान इस भौतिक प्रकृति से परे हैं। भगवान इस भौतिक प्रकृति से परे रहते हैं। इन भौतिक प्रकृतियों का, इन भौतिक प्रकृति के तीन गुणों का भगवान के ऊपर कोई प्रभाव नहीं पड़ता। इसलिए इन अलग-अलग रूपों में भगवान का हम स्मरण कर सकते हैं। ये बात भगवान ने अर्जुन को बताई।
आगे भगवान ने बताया, जो अनन्य भाव से निरंतर मेरा स्मरण करता है और उसके लिए मुझे प्राप्त करना सरल हो जाता है। मुझे प्राप्त करने के बाद वे कभी इस भौतिक जगत में नहीं आता। इस संसार में उच्च लोकों से लेकर निम्न लोक सारे दुखों के दुखों को घर हैं, जहां जन्म मरण चलता रहता है, किंतु मेरे भक्त मेरे धाम को प्राप्त होते हैं। तो भगवान ने एक श्लोक बताया, आ ब्रह्मा भुवन लोका पुनर्वर्तिनो अर्जुना माम उपेत्या तु कौन्तेय पुनर्जन्म न विद्यते। हे अर्जुन, ये जो भौतिक सृष्टि है, इस भौतिक सृष्टि से लेके उच्च लोकों से लेके निम्न लोकों तक जितने भी लोक हैं, सारे दुखों का घर हैं और सब में कष्ट है, दुख है। लेकिन जो मेरा धाम है वो इस भौतिक सृष्टि से परे है। उसे वैकुंठ कहा जाता है। वैकुंठ का मतलब है जिसमें किसी प्रकार की कुंठ नहीं है, कष्ट नहीं है, दुख नहीं है। और इस जगत को कुंठ जगत कहते हैं और भगवान के धाम को वैकुंठ जगत कहा जाता है। तो जितने भी लोग हैं, भगवान बता रहे हैं कि जितने भी लोग हैं ये सब दुखों का घर हैं, सब माया द्वारा आच्छादित हैं। एक बहुत सुंदर श्लोक आता है, आ ब्रह्मास्तं पर्यंतम सर्वमायामयं जगत सत्यम सत्यम पुनः सत्यम हरिर्नामेव केवलम। बहुत सुंदर ये चर्चा श्लोक में आती है। आप ब्रह्मा संपर्यंतम सर्व मायामयम जगत, ब्रह्मलोक से लेकर के नीचे पाताल लोक तक जितने भी लोक हैं सब सर्व मायामयम जगत, सब माया द्वारा आच्छादित हैं, सब में दुख है, सब में कष्ट है। लेकिन भगवान कहते हैं जो मेरा धाम है उसमें किसी प्रकार का कोई कष्ट नहीं। क्यों? क्योंकि सत्यम सत्यम पुनः सत्यम हरिर्नामेव केवलम। सत्य क्या है? जिसे हम सत्य कहते हैं वो क्या है? हरिर्नाम एव केवलम, केवल भगवान का नाम। तो इस बात को हमें समझना होगा कि अगर हम ऊंचे लोकों में भी चले जाएं, स्वर्ग में भी चले जाएं, तो वहां से भी हमें वापस पुनः इस पृथ्वी लोक में आना पड़ेगा और इस भौतिक संसार के कष्ट जो हैं वो सहन करने पड़ेंगे। तो ये बात भगवान अर्जुन को समझा रहे हैं कि आ ब्रह्मा, भुवन लोका पुनर्वर्तिनो अर्जुना, हे अर्जुन, जो मेरी शरण में नहीं है वो अगर ऊंचे लोकों में भी चले जाएं तो दोबारा उनको इस पृथ्वी लोक में इन कष्टों को स्वीकार करने के लिए आना पड़ेगा। लेकिन जो मेरी शरण ग्रहण करते हैं उन्हें दोबारा इस मृत लोक में नहीं आना पड़ता। क्यों? क्योंकि इस मृत लोक में बहुत तकलीफें हैं, बहुत दुख हैं, बहुत कष्ट हैं। इसलिए मैं जीव को इन कष्टों में नहीं रखना चाहता, इसलिए मैंने वैकुंठ जगत का निर्माण किया है। एक वैकुंठ जगत है जहां किसी प्रकार का कोई कोई दुख नहीं है, जहां किसी प्रकार का कोई कष्ट नहीं है। वास्तविकता में समय की पाबंदी है, नहीं तो ये जो छोटे-छोटे विषय हैं इन पर बहुत लंबी चर्चा हो सकती है। ये प्रश्न हो सकता है कि ये जो कुंठ जगत है, दुखालयम अशाश्वत जगत है, भगवान ने क्यों इसका निर्माण किया, क्या आवश्यकता पड़ी? इसका सरल उत्तर है कि जब सरकार शहर का निर्माण करती है, जब एक शहर बनाती है, तो उस शहर के बीच में जेल क्यों बनाती है? जेल बनाने की आवश्यकता सरकार को क्यों पड़ती है? सुंदर शहर में जेल अवश्य होती है। क्यों? क्योंकि सरकार को पता होता है, जो सरकारी अधिकारी हैं उनको पता होता है कि ऐसे भी कुछ लोग होंगे जो सरकार के बनाए हुए नियमों का पालन नहीं करेंगे, इसलिए उनके लिए जेल आवश्यक है। तो ये जो भौतिक संसार है ये एक जेल के रूप में है, ये एक जेल खाना है। भगवान के द्वारा बनाए हुए नियमों का पालन नहीं करने वालों को इस जेल में डाल दिया जाता है। और इस जेल की जो सुपरिटेंडिंग ऑफिसर हैं, जेलर हैं, वो हैं दुर्गा देवी। दुर्गा देवी से हम प्रार्थना कर सकते हैं और इस जेल में रहते हुए जो भी हमें सुविधा चाहिए वो प्राप्त की जा सकती हैं। जैसे भगवान ने पीछे बताया कि जो लोग देवताओं के शरण में जाते हैं उनके मन के अंदर भौतिक आकांक्षाएं होती हैं, उनको पूरा करने के लिए वो देवताओं की शरण में जाते हैं। लेकिन देवताओं के द्वारा जो फल दिए जाते हैं वो क्षणिक होते हैं और उनका भोग करने के बाद जीव फिर इस भौतिक संसार में वापस आ जाता है। तो ये जो भौतिक संसार है ये जेल के रूप में है। हम दुर्गा देवी के शरण में जाएंगे तो दुर्गा देवी हमें इस भौतिक संसार में रहने के लिए सुविधाएं प्रदान कर सकती हैं, लेकिन दुर्गा देवी हमें इस भौतिक संसार से नहीं निकाल सकती। हमारे इस्कॉन के फाउंडर आचार्य एसी भक्ति वेदांत स्वामी श्रील प्रभुपाद जी को उदाहरण दिया करते थे कि अगर एक कैदी जेल में है तो उसको जेल से निकलने के लिए जेलर कुछ नहीं कर सकता। उसको जेल से निकलने के लिए कोर्ट का ऑर्डर चाहिए। कोर्ट के ऑर्डर के माध्यम से ही वो जेल से बाहर निकल सकता है। इसी प्रकार ये जो भौतिक संसार है, ये एक जेल के रूप में है। इसे हमें बाहर निकलने के लिए भगवान की शरण ग्रहण करनी पड़ेगी। जब तक हम भगवान की शरण ग्रहण नहीं करेंगे और भगवान ये जो हमें भिन्न भिन्न तरीके बता रहे हैं अपना स्मरण करने के, जब तक हम इनको स्वीकार नहीं करेंगे तब तक हम बारंबार इस भौतिक संसार में आते रहेंगे और इन भयंकर दुखों का, कष्टों का हम सामना करते रहेंगे। तो भगवान ने समझाया कि जितने भी लोक हैं, ब्रह्म लोक से लेके पाताल लोक तक, ये सब माया द्वारा आच्छादित हैं। अगर हम यहाँ चले भी जाएं तो भी हम वापिस इस मृत जगत में आ जाते हैं। इसलिए बुद्धिमान यहाँ जाने का प्रयास नहीं करते। और भगवान ने आगे समझाया भौतिक संसार और आध्यात्मिक संसार क्या है। मानवीय गणना के अनुसार एक हजार युग मिलकर ब्रह्मा जी का एक दिन बनाते हैं और इतनी बड़ी ब्रह्मा जी की रात भी होती है। तो अब थोड़ा सा हमें इसमें समझना पड़ेगा कि जो ब्रह्मा जी हैं उनका जो एक दिन है वो कितना बड़ा है। उनका जो एक दिन है वो चार अरब तीस करोड़ वर्षों के बराबर है। इस पृथ्वी लोक के चार अरब तीस करोड़ वर्षों के बराबर ब्रह्मा जी का एक दिन है और उतनी बड़ी उनकी रात्रि होती है। भगवान कह रहे हैं कि दूसरी तरफ एक अव्यक्त प्रकृति है जो शाश्वत है, पदार्थ से परे है, जिसका कभी नाश नहीं होता, जिसे वेदांती अप्रकृत तथा अविनाशी बताते हैं, जो परम गंतव्य है, जिसे प्राप्त कर लेने पर कोई वापस नहीं आता, वही मेरा परम धाम है। मैं अपने धाम में विराजमान रहता हूं, फिर भी सर्वत्र सर्वव्यापी हूं। मेरा जो परम धाम है अनन्य भक्ति द्वारा ही प्राप्त किया जा सकता है। जो परम ब्रह्म के ज्ञाता हैं, अग्निदेव के प्रभाव में, प्रकाश में, दिन के शुभ क्षण में, शुक्ल पक्ष में या जब सूर्य उत्तरायण में रहता है, उन छह मासों में शरीर का त्याग करते हैं, वो परम ब्रह्म को प्राप्त होते हैं। जो योगी धुएं, रात्रि, कृष्ण पक्ष में, सूर्य के दक्षिणायन में रहने पर शरीर का त्याग करते हैं, वो चंद्रलोक को जाते हैं और पुनः पृथ्वी पर लौट आते हैं।
वेदों के अनुसार शरीर तक का त्याग करने के लिए दो मार्ग हैं, एक मार्ग है प्रकाश का और एक मार्ग है अंधकार का। जो प्रकाश के मार्ग से जाते हैं पुनः वापस नहीं आते, जो अंधकार के मार्ग से जाते हैं वो पुनः वापस लौट आते हैं। मेरे भक्त इन दोनों मार्गों को जानते हैं। जो भक्ति मार्ग स्वीकार करता है वे वेदाध्ययन, तपस्या, दान, सकाम कर्म करने से प्राप्त होने वाले फलों को भक्ति के द्वारा प्राप्त कर लेता है। तो इस अध्याय के अंत में भगवान ने बहुत सुंदर श्लोक बताया अर्जुन को, वेदेषु यज्ञेषु तपसु चैव दानेषु यत् पुण्य फलम प्रदिष्टम अत्येति तत्सर्वम इदं विदित्वा योगी परम स्थानम उपेति चाद्यम। कि जितने प्रकार के फल हैं, वेदों का अध्ययन करने से, यज्ञ करने से, तपस्या करने से, दान देने से जो हम फल प्राप्त कर सकते हैं, वो फल केवल मात्र हरे कृष्णा हरे कृष्णा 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 हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे, इस महामंत्र के जप के माध्यम से वो फल हम बड़ी सरलता से प्राप्त कर सकते हैं। तो संक्षेप में ये आठवें अध्याय का वर्णन था, जिसमें भगवान ने अर्जुन को ये समझाया कि किस माध्यम से भगवत प्राप्ति की जा सकती है। तो सरल उपाय जो भगवान ने बताया वो यही है कि कलयुग में हम भगवत प्राप्ति केवल भगवान के दिव्य नामों के माध्यम से ही कर सकते हैं। हरे कृष्ण।
गीता मैराथन इस्कॉन के प्रवक्ता देंगे हमें गीता का ज्ञान सरल माध्यम से 27 दिसंबर तक।